हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel politicalscience की क्लासेस में। My self Sonam Chauhan और आज के हमारे सेशन का टॉपिक जो हमने रखा है वो BA3rd year के स्टूडेंट्स के लिए है, यानी कि BA3rd year में क्या सिलेबस है politicalscience का, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्योंकि जितने भी बच्चे सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में प्रमोट हुए हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन उनके मन में रहता है कि क्या है सिलेबस, कहाँ से वो तैयारी करें। तो हम सारे जो यूनिट वाइज है वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम यहाँ पे जो बुक हैं उनको भी सजेशंस के लिए हम आपको बताएंगे कि कहाँ से आपको क्या क्या बुक्स सजेस्ट करनी है, कैसे बुक परचेस करनी है, कौन सी बुक आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है, इस बारे में भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो के एंड तक जरूर देखना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है उन सभी बच्चों के लिए जो थर्ड ईयर में अभी अभी आए हैं, प्रमोट होके आए हैं। तो सबसे पहले ज़रूरी होता है हमारे लिए सिलेबस का, क्योंकि बिना सिलेबस के आप कुछ हैंडल नहीं कर पाओगे। भले ही आप मार्केट से बुक परचेस करके घर पे ले आओ, आप बुक्स की मतलब बुक्स आप बहुत सारी ला सकते हो, अच्छे अच्छे पब्लिकेशन के ले आओ, लेकिन जब तक कि आपके पास में सिलेबस की जो नॉलेज है वो नहीं होगी तब तक वो बुक भी आपकी बस रखी रहेंगी, कभी खुल नहीं पाएंगी। तो चलिए सिलेबस के बारे में जानते हैं। जैसे यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट पेपर की मैं अगर बात करूँ तो प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ये आपका फर्स्ट पेपर है और इसमें 4 यूनिट हैं। और फर्स्ट यूनिट में देखिए सबसे पहले कि meaning, nature and scope of public administration, relation of public administration to other social sciences, public and private administration, the role of public administration in the modern state and responsive administration. तो जो फर्स्ट यूनिट है इसमें क्लियरली जो आपको शॉर्ट आउट करना होता है या आपको जो स्टडी करना होता है वो पूरी तरीके से उसके नेचर के बारे में, उसके मीनिंग्स के बारे में कि क्या है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, आप क्या समझते हो उससे कि जो लोक प्रशासन है उसके बारे में आपको कितना पता है, अदर सोशल साइंस के साथ जब हम उसको रिलेट करते हैं तो वो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस वहाँ पे रखता है। उसके साथ साथ ही पब्लिक और प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन ये अलग अलग होते हैं, इनमें क्या डिफरेंस है। तो सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमें यूनिट फर्स्ट में क्लियर करनी होती हैं। साथ साथ में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का क्या रोल है मॉडर्न स्टेट में, यानी कि आज से हिस्ट्री में क्या स्टेट में क्या एक्टिविटी रही है एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के, और मॉडर्न में यानी कि आज के जो स्टेट हैं उनमें क्या स्थिति है एडमिनिस्ट्रेशन की, वो सभी यहाँ पे स्टडी आपको करनी होती है। नेक्स्ट है यूनिट सेकंड यानी कि बेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, पूरे के पूरे संगठन के आधार पर ये यूनिट सेकंड में आपको स्टडी करना होता है। यानी कि संगठन, देखिए जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता है इसमें जितनी भी एक्टिविटी होती है, जितना भी इसमें काम होता है वो पूरा का पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन के बेस पर होता है। जब आप कोई भी कंपनी चलाते हो, मतलब फॉर एग्जांपल छोटे से एग्जांपल से अगर मैं आपको समझाऊं, आप कोई भी कंपनी चला रहे हो, उस कंपनी को चलाने के लिए आपको एक संगठन की ज़रूरत होती है। संगठन मीन्स वहाँ पे एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होती है, एक ऐसे यूनिट की, एक ऐसे समूह की ज़रूरत होती है जहाँ वो पूरी तरीके से उसको व्यवस्थित रखते हैं, उसको डिसिप्लिन में लेकर के चलते हैं। तो यूनिट सेकंड पूरी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन बेस पर है, जिसमें primary of the functional base होंगे, प्रिंसिपल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि संगठन के कुछ सिद्धांत होंगे, और साथ साथ में Span of control, delegation of authority, centralization and decentralization, control over administration, legislative, executive and judiciary. यानी कि जुडिशियल जो न्याय व्यवस्था है वो कैसे कंट्रोल करनी है, कैसे वहाँ पे कानून बनाने हैं, कैसे उनको एग्जीक्यूट करना है, इम्प्लीमेंटेशन कैसे करना है उनका, ये सब यहाँ पे स्टडी करना होता है। अब नेक्स्ट है यूनिट थर्ड, इसमें है the chief executive, line staff and auxiliary agency, the department, public and corporation, independent regulatory commission, field service agency, bureaucracy. तो यूनिट थर्ड में पूरी की यहाँ पे जो, तो यूनिट थर्ड में जो आपको स्टडी किया जाता है वो है कि यहाँ पे कार्यपालिका के बारे में आपको पढ़ना होता है कि प्रशासन की जो एग्जीक्यूट करने का तरीका है वो कैसा होता है। साथ साथ में यहाँ पे स्टाफ सिलेक्शन जो मतलब स्टाफ को कैसे रखा जाता है, कैसे उनको लाइंस में रखा जाता है, कैसे ऑक्सिलरी एजेंसी वहाँ पे काम करती है, डिपार्टमेंट चाहे वो प्राइवेट सेक्टर का हो चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर का हो, ये सारे के सारे डिपार्टमेंट के बारे में आपको यहाँ पे स्टडी करने का मौका मिलता है। तो यूनिट थर्ड में सारा का सारा आपको कमीशन जो रेगुलर करती है किसी भी काम को इंडिपेंडेंट होकर के, जो एजेंसीज होती हैं उनके बारे में, साथ ही साथ आपको जो ब्यूरोक्रेसी होती है इसके बारे में भी यहाँ पे डिस्कस करना होता है, स्टडी करना होता है। क्योंकि जब हम लोक प्रशासन की बात करते हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं, तो इसमें हमारा पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो ब्यूरोक्रेसी यानी कि नौकरशाही के ऊपर डिपेंड है। यानी कि आपने देखा होगा जहाँ सबसे बड़ा अधिकारी किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है वो डीएम होता है, उससे ऊपर तो सीएम या सेक्रेटरी वगैरह होते हैं, लेकिन अधिकारी की बात करें तो डीएम होता है, उसके बाद एसडीएम या और छोटे छोटे जो अधिकारी नीचे आ जाते हैं, ये एक दूसरे के अधीन होकर काम करते हैं, एक दूसरे के ऑर्डर को फॉलो करते हैं। तो यही ब्यूरोक्रेसी है। और हमारा जो इंडिया का जो सिस्टम है वो पूरे का पूरा नौकरशाही के बेस पर काम करता है, यानी कि हर एक बड़े अधिकारी के अंदर अधीन छोटा अधिकारी काम करता है, और ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप सभी अधिकारी एक दूसरे के रेस्पेक्टफुली उसके जो ऑर्डर्स होते हैं उनको फॉलो करते हैं। और फिर नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे यूनिट फोर्थ को। यूनिट फोर्थ में है पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन। तो यहाँ पे जो पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन है उसके बारे में जैसे requirement, training and promotion, position, classification, public relation, financial administration, budget audit. तो यूनिट फोर्थ में पूरी तरीके से एक कार्मिक प्रशासन के आधार पर यहाँ पे डिस्कस आपको स्टडी करने को मिलेगा। यानी कि कार्मिक प्रशासन में क्या होता है भाई, किसी भी नौकरी के लिए, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की हो चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर की हो, जब आप उसके लिए कोई रिक्वायरमेंट आप कैसे देंगे, क्या प्रोसेस होगा, कैसे आप उसकी ट्रेनिंग आप वहाँ पे एम्प्लॉयज़ को दोगे, कैसे उनका प्रमोशन करोगे, प्रमोशन के बाद जब आपको वहाँ पे पेंशन देनी होगी वो किस प्रोसेस पे आप लोग वहाँ पे दोगे, तो ये सारे का सारा इसमें स्टडी करना होता है। यूनिट फोर्थ में ये सब कुछ स्टडी करना होता है, यानी कि पूरी तरीके से हम कार्मिक प्रशासन को डिस्कस करते हैं। कार्मिक प्रशासन का मतलब ये होता है कि जितनी भी वैकेंसीज निकलती हैं, जितनी भी पोस्ट के लिए निकलती है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की हो चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर की हो, उनको फुल फिल करने का क्या प्रोसेस होता है, कैसे वो एक रिक्वायरमेंट से लेकर के एक इंटरव्यू के बाद जब आपको पोस्ट अवेलेबल करा दी जाती है आपकी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग, फिर आपको एट ए लास्ट तक, यानी कि जब आप पेंशन्स के आधार पर वहाँ, यानी कि जब आप रिटायर्ड तक हो जाते हो तब तक का वहाँ पूरा प्रोसीजर्स कैसे होता है, कैसे वो काम करते हैं, कैसे एक्टिविटी होती है, ये सब आपके कार्मिक प्रशासन में ही आता है। इंक्लूड डजेंट मैटर कि वो प्राइवेट सेक्टर है या फिर वो गवर्नमेंट सेक्टर है, भी आपको इसमें स्टडी करना होता है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे paper second Indian political thought, जिसमें भी 4 यूनिट दी गई हैं। यूनिट फर्स्ट में देखिए मनु, भीष्म, कौटिल्य, शुक्र, इन चारों को आपको यूनिट फर्स्ट में स्टडी करना होता है। मनु जिसकी मनुस्क्रिप्ट बहुत ही वर्ल्ड फेमस है, भीष्म जो आपने अगर महाभारत को देखा होगा तो आप भीष्म को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल कर पाओगे, बहुत अच्छी तरीके से उसको अंडरस्टैंडिंग आपकी बन पाएगी उसको लेकर के, उस टॉपिक को लेकर के, और साथ साथ ही बहुत अच्छा आप उसके बारे में लिख पाओगे, क्योंकि ये भीष्म वही है जिसको भीष्म पितामह भी बोला जाता है। फिर कौटिल्य, शुक्र इज मतलब वन ऑफ the best, इसमें कौटिल्य माना जाता है, वर्ल्ड फेमस है, डोमिनेट यानी कि डिप्लोमेटिक जो पॉलिसी अच्छी मानी जाती है, जिसकी हिस्ट्री से लेकर के आज प्रेजेंट स्टेट में भी उसको अप्लाई किया जाता है, वो कौटिल्य की डिप्लोमेटिक पॉलिसी होती है। तो ये एक इम्पोर्टेंट होती है जो आपको पढ़नी ज़रूरी होती है। अब नेक्स्ट चलते हैं यूनिट सेकंड में। यूनिट सेकंड में है the Indian renaissance, यानी कि जो भारतीय पुनर्जागरण में है, यानी कि अब तक तो आपने हिस्ट्री देखिए, मनु, भीष्म, कौटिल्य और शुक्र, ये हम हिस्ट्री के लेवल पे पढ़ते हैं एक इतिहास के बारे में जानने के लिए कि पहले कैसे कैसे मतलब जो स्टेट था, कैसे शासन व्यवस्था थी वहाँ पे, वो उस चीज़ को लेकर के। लेकिन यूनिट सेकंड जो है वो पुनर्जागरण का युग होता है इसमें, जिसमें आपको राजा राम मोहन राय, गोपाल कृष्ण गोखले और महादेव गोविंद रानाडे, ये सब आपको वहाँ पे स्टडी करने होते हैं। अब यूनिट थर्ड में हम आप देखेंगे, अब यूनिट थर्ड में हम देखेंगे बाल गंगाधर तिलक, अरविंदो घोष, स्वामी विवेकानंद, ये तीन के तीन जो आपके फिलोसफर हैं या इंडियन मूवमेंट या फिर इंडियन या फिर आप इनको फ्रीडम फाइटर्स भी बोल सकते हैं। फिर नेक्स्ट है यूनिट फोर्थ। यूनिट फोर्थ में महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, MN Roy, Jayaprakash Narayan, तो ये सारे के सारे आपको यहाँ पे स्टडी करने होते हैं। तो पेपर फर्स्ट और सेकंड कितना इम्पोर्टेंट है ये आपको पढ़ने के बाद ही पता लगेगा, क्योंकि इतने इम्पोर्टेंट चैप्टर और बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक जो उसमें आपको पढ़ने को मिलेंगे। और अगर मैं यहाँ पे बुक्स की बात करूँ तो डिस्क्रिप्शन में मैंने PDF का लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप बुक्स का सजेशन दे सकते हो फॉर UPSC। अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी मैं बुक आपके लिए काम आई है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में वहाँ पे मैंने बुक्स PDF में डाल दी है, आप वहाँ से उस लिंक को डाउनलोड करके वो बुक वहाँ पे देख सकते हो। आज का सेशन आपको कैसा लगा? अगर ये सेशन आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, ताकि जितने भी प्रमोटेड जो स्टूडेंट्स हैं जो थर्ड ईयर में आए हैं उनके पास ये वीडियो पहुंचे ताकि वो सिलेबस के बारे में अच्छी से अच्छी नॉलेज वो गेनिंग कर सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, क्योंकि वहाँ भी हम अपनी वीडियो से रिलेटेड अपडेटिंग लगातार वहाँ पे डालते रहते हैं। तो इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो की अपडेटिंग के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।